Hello friends, welcome to your favourite YouTube channel Tentaran dot com. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कान में छेद करने के वैज्ञानिक कारण। दोस्तों, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें, ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। और हाँ, नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हिंदू परंपरा में कान छिदवाने का एक बहुत बड़ा महत्व है। यह अपने जीवन के दौरान एक व्यक्ति के सोलह प्रमुख संस्कारों में से एक है। इस रस्म का हिंदू धर्म की सभी जातियों में पालन किया जाता है। इससे छठे या सातवें महीने के दौरान या फिर तीसरे, पांचवें या सातवें वर्ष में करवाना शुभ माना जाता है। वेदों के अनुसार यह ritual पुरुषों और महिलाओं दोनों के द्वारा की जानी चाहिए। आजकल ये महिलाओं के बीच आम है। आजकल की युवा पीढ़ी भी फैशन के रूप में ear piercing करवाती है। आइए इस पुरानी परंपरा के पीछे छुपे वैज्ञानिक कारणों को समझें। एक्यूप्रेशर थेरेपी के अनुसार जितनी छोटी उम्र में बच्चों के कानों में छेद किया जाएगा उतना ही उसके दिमाग का विकास होगा। इसके अनुसार कान में छेद एलर्जी और माइग्रेन से भी बचने में मदद करता है। ऐसा भी माना जाता है कि कान छिदवाने से बहरेपन की संभावना भी कम हो जाती है। आयुर्वेद के अनुसार कान छिदवाने से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हेल्दी रहते हैं और ये इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। ऐसा भी माना जाता है कि कानों को छेदने और उसमें इयररिंग्स पहनने से दिमागी शक्ति और निर्णय लेने की पावर बढ़ जाती है। एयरलोब आईसाइट का केंद्र भी है और इससे आंखों की रोशनी को सही रखने में मदद भी होती है। चलिए, अब तो आप सिर्फ फैशन के लिए इयररिंग्स नहीं पहनेंगे, पर आपको ये भी पता होगा कि ये आपकी हेल्थ से भी जुड़ा है। तो दोस्तों, देखा आपने कान में छेद करने के कितने फ़ायदे हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें Tentaran डॉट कॉम के साथ। धन्यवाद।